आपका पहला सवाल है, कौन से फल के बीच को खाने से बिल्ली की मौत हो सकती है? आपका ओप्शन है A. अम्रू B. पपीता C. सेव D. खरबूच सही जवाब है ओप्शन B. पपीता आपका दूसरा सवाल है, कौन सा पक्षी है जो अपने जीवन में कभी घोसला नहीं बनाता है? आपका ओप्शन है A. बास B. चातक C. कोयल D. शुतुर्मोर सही जवाब है ओप्शन C. कोयल आपका तीसरा सवाल है हाथी का बच्चा कितने साल तक अपनी मा का दूद पीता है? आपका ओप्शन है A. एक साल B. छे साल C. तीन साल D. पाँच साल सही जवाब है ओप्शन D. पाँच साल आपका चौथा सवाल है वह कौन सा जीव है जो कभी मरता ही नहीं है? आपका ओप्शन है A. धींगा B. जेली फिश C. अमीबा D. पैरा मिसियम सही जवाब है ओप्शन B. जेली फिश आपका पाँच वाँच सवाल है तैरता हुआ राश्ट्रिय पार्ट कौन से प्रदेश में है? आपका ओप्शन है A. मध्यप्रदेश B. गुजरात C. राजस्थान D. मनिपुर सही जवाब है ओप्शन D. मनिपुर आपका चटा सवाल है भारत की सबसे साफ नदी कहा पर स्थित है? आपका ओप्शन है A. छत्थिस गड़ B. मेघाले C. केरल D. जम्मू सही जवाब है ओप्शन B. मेघाले आपका साथा सवाल है प्लास्टिक प्लास्टिक पो सटने में कितने वर्ष लगती है? आपका ओप्शन है A. चार सौ पचास वर्ष B. आट सौ वर्ष C. दो सौ वर्ष D. एक सौ वर्ष सही जवाब है ओप्शन इगाले चार सौ पचास वर्ष आपका आटवा सवाल है कौन से देश में एक भी खेत नहीं? आपका ओप्शन है A. जापान B. केन्या C. सिंगापुर D. कोरिया सही जवाब है ओप्शन C. सिंगापुर आपका नवा सवाल है कौन से देश के लोग खुत्ते को पालना सबसे अधिक पसंद करते हैं? आपका ओप्शन है A. बहरीन B. फ्रांस C. जापान D. अमेरिका सही जवाब है ओप्शन D. अमेरिका आपका दस्वा सवाल है कौन से देश में हरा सूर्य दिखाई देता है? आपका ओप्शन है A. चीन में B. नार्वे में C. कांगो में D. जापान में सही जवाब है ओप्शन B. नार्वे में अब ये सवाल आपके लिए इस सवाल का जवाब आप कमेंट के जरूर दीजिएगा कौन से जानवर के दूद में सबसे ज्यादा प्रिदीन होता है आपका ओप्शन है A. भैंस B. भेड C. उंट D. बक्री